नमश्कार पंजाब के स्री देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ गितांजली उत्रखंड के उत्तरकाशी में हुए सुरंग हाथसे में 41 मजदूर अभी भी फसे हुए हैं 12 नवंबर को सिलक 14 में सुरंग टेहने के बाद से फसे मजदूरों को बचाने की उमीद समय बीतने के साथ धुंदली पढ़ती जा रही है इन्हें सुरंग में फसे हुए 9 दिन बीत चुके हैं और बचाव दल को अभी तक कोई सफलता नहीं मिली है उनके स्वास्ति को लेकर भी अब चिंताएं बढ़ती जा रही हैं दरसल एक पतले से पाइप के जरीए अधिकारियों से बात करते हुए मजदूर ने जल्दी बचाने की गुहार लगाते हुए निराशा और आशा दुनों व्यक्त की उत्तरप्रदेश सरकार के प्रतिनिधी अरुकुमार के साथ उंकी बाचीत हुई जो बाचीत हुई वो बेहत चिंता जनक थी दरसल इस टनल में उत्तरप्रदेश के भी आठ मज़़ूर फसे हुए हैं इन मज़़ूरों ने अरुड कुमार से कहा कि जल्दी बाहर निकालो यहां हालात बहुत खराब हैं मज़़ूरों से बात करते हुए अधिकारी ने होसला दिया कि चिंता ना करें होसला बनाए रखें पूरा देश आप लोगों के लिए दुआएं कर रहा है रेस्क्यू ऑपरेशन जल्दी ही सफल होगा और हम सभी एक साथ घर जाएंगे वहीं इस बातचीत के दोरान यूपी के एक मज़़ूर ने अरोड कुमार से कहा कि हमें खाना मिल रहा है लेकिन हम सभी की हालत खराब है रेस्क्यू ऑपरेशन कहां तक बढ़ा ये भी आपको बदा देते हैं अलग अलग राजियों की सरकारोंने अपने प्रतिनिदी मज़़ूरों को बचाने के लिए भेज दी हैं नो दिन मजदूरों को टैनल में फसे हुए हो चुके हैं जिसके चलते पूरे देश की नजरें इस पर टिकी हुई है कि आखिर मजदूरों को बाहर कब तक निकाला जा सकेगा मजदूरों का ये कहना है कि उन्हें अंदर परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है जल्से जल्द उन्हें बाहर निकाला जाए जिसके बाद अधिकारियों ने उन्हें ये कहा है कि जल्द ही उन्हें बाहर निकाल लिया जाएगा दरसल इस सुरंग में अलग अलग राजि की जानकारी लेने के लिए बेजा है बतादे के हम बुरी हालत में हैं हमें जल्दी बाहर निकालो उत्तरकाशी टर्णल में फसे मजदूरों की ये पुकार है कि सरकार सुने उत्तरकाशी की सुरंग में 40 मजदूर अब गुहार लगा रहे हैं भी उन्हें बाहर निकाला जाए देखने वली बात ये होगी कि मजदूरों को आखिर कब तक बाहर निकाला जा सकेगा यारच बाहर निकाला जा जाए ले होगी कि मारता होगी कि मेदु व celestialना सुष Happy कि मुद Clementina बाहर निकाला जा सकेगा देखने होगी Otherwise